लेकिन जो जालोर में कुछ हमारे ऐसे नेता बैठे हैं जो कांग्रेस की दलाली कर रहे हैं, वो चाहते हैं कि जालोर की कांग्रेस की सीट कभी नहीं आए।
जी जी जी। कौन है ऐसे नेता?
वो आप सबको पता है,
नहीं मुझे नहीं पता, मैं जयपुर में रहता हूँ, मुझे मालूम नहीं है।
पुखराज पाराशर। हम बागी नहीं हुए, हम कांग्रेस की खिलाफत नहीं कर रहे हैं।
जी। जी।
मैंने हमारे जालोर जालोर में जब फॉर्म भरने के लिए सभा रखी गई थी, वह हमने खुले मंच पे कहा था।
जी।
ये परंपरा तोड़ने के लिए पहले भी जो मैंने चुनाव लड़े हैं निर्दलीय, वो बाहर से एक दफे मोंगीलाल जी आर्य आए, एक दफे महेंद्र सिंह जी आए, तो उनको भगाने के लिए चुनाव लड़ा।
जी।
और अब भी अब मैं मैदान में हूँ, जनता क्या फैसला करती है वो जना जनता के हाथ में है। ऐसा है, कांग्रेस के जालोर जिला की कांग्रेस बर्बाद कगार पे लाने के लिए पुखराज पाराशर कार्य कर रहा है।
जालोर विधानसभा क्षेत्र के वालेरा गांव में मंजू मेघवाल जी हमारे साथ। मैडम, क्या माहौल है?
माहौल बहुत बढ़िया है।
पिछली बार कांग्रेस से टिकट लाए थे, इस बार बागी हैं आप रामलाल जी के साथ में।
हम बागी नहीं हुए, हम कांग्रेस की खिलाफत नहीं कर रहे हैं।
जी। जी।
मैंने हमारे जालोर जालोर में जब फॉर्म भरने के लिए सभा रखी गई थी, वह हमने खुले मंच पे कहा था कि जो काम गहलोत साहब ने किए है वो कोई नहीं कर सकता।
जी। जी।
लेकिन जो जालोर में कुछ हमारे ऐसे नेता बैठे हैं जो कांग्रेस की दलाली कर रहे हैं, वो चाहते हैं कि जालोर की कांग्रेस की सीट कभी नहीं आए।
जी जी जी। कौन है ऐसे नेता?
वो आप सबको पता है,
नहीं मुझे नहीं पता, मैं जयपुर में रहता हूँ, मुझे मालूम नहीं है।
पुखराज पाराशर।
पुखराज जी जो जन अभाव अभियोग के वो हैं, राज्य मंत्री अध्यक्ष हैं, क्या नाराजगी है उनसे?
उनसे नाराजगी है, जब भी माहौल बनता है कि जालोर की सीट निकलने वाली है, उस समय वो हमेशा जालोर के साथ धोखा करते हैं और ऐसा कैंडिडेट लाते हैं कि ये सीट कभी नहीं निकले।
जी। रामलाल जी मेघवाल हमारे साथ हैं, वयोवृद्ध नेता, इस इलाके की पहचान है। एक बार फिर से रामलाल जी चुनाव मैदान में, कौन सा चुनाव लड़ रहे हैं आप?
मैं आठवां चुनाव लड़ रहा हूँ
एक बार विधायक रहे हैं आप 2008 में, तो क्या इस बुजुर्गियत के दौर में कैसे बागी हो गए आप?
दो हजार मैं बागी नहीं हुआ हूँ।
जी।
मैं मेरे समाज ऐसी अनुसूचित जाति के लिए, उनके युवाओं के लिए ये परंपरा तोड़ने के लिए पहले भी जो मैंने चुनाव लड़े हैं निर्दलीय, वो बाहर से एक दफे मोंगीलाल जी आर्य आए, एक दफे महेंद्र सिंह जी आए, तो उनको भगाने के लिए चुनाव लड़ा, क्योंकि बाहर से आए हुए भागेंगे तो पीछे वाले जो युवा है उनको मौका मिलेगा।
जी। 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 जी।
तो अब भी जालोर जिले में किसी स्थानीय विधानसभा से किसी भी कार्यकर्ता को टिकट दिया होता है तो मैं चुनाव नहीं लड़ता। पहले 2018 में मेरा टिकट काट के मंजू को दिया था, मैं चुनाव नहीं लड़ा।
जी हाँ, मंजू को जी बिल्कुल।
और अब भी अब मैं मैदान में हूँ, जनता क्या फैसला करती है वो जना जनता के हाथ में है। लेकिन मैं इस विश्वास से चुनाव लड़ रहा हूँ कि मुझे ये जनता विधानसभा में भेजेगी।
जी, बता दें कांग्रेस ने रमीला मेघवाल को टिकट दिया है, रानीवाड़ा की प्रधान रही हैं रमीला मेघवाल, और रामलाल मेघवाल का यह कहना है कि वो तभी बागी हुए हैं जब बाहरी प्रत्याशी को चुनाव मैदान में उतारा गया है। और इस, जब पिछली बार मंजू मेघवाल को टिकट दिया था तो वो मंजू मेघवाल के साथ था, साथ थे, और इस बार मंजू मेघवाल रामलाल मेघवाल का साथ दे रही है। इसे बगावत कह रही है पार्टी। और आप मंजू जी कह रहे हैं कि कुछ नेता कांग्रेस के ऐसे हैं जो कांग्रेस ही के साथ घात कर रहे हैं। कौन है वो नेता?
है, ऐसा है, कांग्रेस के जालोर जिला की कांग्रेस बर्बाद कगार पे लाने के लिए पुखराज पाराशर कार्य कर रहा है और इनका भी अंत होगा, इनका भी हिटलर का अंत हुआ तो तो इनका भी अंत होगा और ये बहुत जल्दी आपको पता लग जाएगा कि इनकी क्या स्थिति रहती है।
जी, हिटलर का अंत हुआ था।
ये पार्टी के लिए गद्दारी कर रहा है, हमको बागी बता रहा है, लेकिन ये बागी ये है कि ये बाहर का अशोक जी को कान में बोल के ये कैंडिडेट अच्छा है, ये यूं करेगा, ये ऐसा हो जाएगा, यूं करके बाहर का कैंडिडेट लाता है और इनकी दुकानदारी हिलाने के लिए ये उस कैंडिडेट को हरवाता है।
ये खुद भी तो आहोर से टिकट मांग रहे थे इस बार।
अरे टिकट तो मैंने प्रार्थना की थी अशोक जी को कि इनको टिकट दो ताकि ये विधानसभा का नहीं, एक पार्षद का टिकट ला करके जीत के चला जाए तो मैं उनका गुलाम।
काफी कद्दावर नेता है, प्रदेश महासचिव रहे, अब उनके साथी उमर उम सिंह चांद्राई महासचिव बने हैं, तो राजनीति में सक्रिय और रिजल्ट तो ला ही रहे हैं।
सिर्फ राजनीतिक में सक्रिय नहीं है, शमशागिरी में सक्रिय है और शमशा है और दलाल है।
किसकी चमचागिरी करते हैं?
ये शमशागिरी तो हमारे जैसे नेताओं की करते हैं।
जी जी,
हाँ, ये मैंने इसको मेरी अंगुली पकड़ा करके राजनीतिक में लाया पुखराज जी को।
पुखराज जी को आप लाए थे। जी
इनके पिताजी सोगालाल जी हमारे कोषाध्यक्ष थे, उस समय हम राजनीतिक में थे।
जी, तो और क्या मुद्दे हैं जिनको लेके आप चुनाव में जा रहे हैं?
मैं यही मुद्दा है और जनता की सेवा के लिए तत्पर हूँ। और मेरा मुद्दा ये है कि मैंने आपके मेरी जिंदगी राजनीति में क्षेत्र के विकास में भागीदार बना हूँ और हर चीज़ में जनता के साथ रहा हूँ, दुख सुख में मैं साथ रहा हूँ, तो मुझे आशीर्वाद देना।
बहन मंजू जी, आप जिला प्रमुख भी रही हैं, क्यों कट गया इस बार आपका टिकट? पिछली बार
हम ये कह रहे हैं कि ये आपस में यहाँ लोकल प्रत्याशी है, सब झगड़ रहे थे। मैं आपसे ये बात आज मीडिया के थ्रू बाहर पहुंचाना चाहूँगी कि जयपुर में हमको सबको बुलाया था, उसमें मैं थी, रामलाल जी थे, हमारे डॉक्टर भरत थे, ब्लॉक अध्यक्ष भोमा राम जी थे, जिला अध्यक्ष भंवर जी थे, और ये रमीला को इन्होंने प्लानिंग करके हमारे साथ अलग से बुलाया था। जब भी हमने गोविंद राम मेघवाल के आगे बात रखी थी कि जालोर विधानसभा का मुद्दा है, आपने इसको यहाँ क्यों बुलाया, तो उन्होंने हमसे कहा था कि इस बार तो हमने गलती से बुला दिया है, आइंदा हम ध्यान रखेंगे।
जी।
ये बात हमने उनको शुरू से कही। उसके बाद में शाम को हमारा सबका मिलना सीएम साहब से हुआ, हम सब साथ में थे। सीएम साहब से हमारे सीनियर रामलाल जी आगे थे, तो सीएम साहब से एक ही सवाल किया था कि आप टिकट कैसे दोगे, तो उन्होंने हमें एक ही बात कही थी कि सर्वे के आधार पर मैं टिकट दूंगा। तब हमने सबने मिलके कहा था कि अगर सर्वे के आधार पर आप टिकट देते हो तो हमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, आ, किसी को भी मिले, लेकिन लोकल होना चाहिए।
किसी को भी मिले।
और फिर भी रामलाल जी सीनियर है, बुजुर्ग है, इनको पता नहीं मन में कुछ डाउट था, तो इन्होंने वापस कहा कि सर बाहर का भेजा तो जो हाल महेंद्र सिंह के और मांगीलाल जी के किए थे वो वापिस हम सब मिलके कहेंगे। ये हम बात क्लियर कट साथ में मिलके कह के आए थे। तो फिर ये कैसे कह रहे हैं कि हम सब एक नहीं है, हम सब एक होके मिले हैं वहाँ, एक होके हमने बात कही है। और रही दूसरी बात, कल मेरे पास एक मैसेज और आया है पीसीसी, पीसीसी से, किसी विशेष जानकार सूत्रों से पता चला है कि उन्होंने हमारे पहले प्रभारी थे भूरा राम जी और हमारे भी वर्तमान जिला अध्यक्ष है भंवर जी, उनसे लेटर लिखवाया है कि मंजू मेघवाल जालोर में बिल्कुल सक्रिय नहीं है, वो किसी कार्यकर्ताओं को नहीं जानती, उसको गांव के नाम तक नहीं पता है, ऐसी रिपोर्ट उन्होंने आगे हाईकमान को दी है। और रामलाल जी के लिए लिखा है भूरा राम जी और ये अपने जिला अध्यक्ष भंवर जी के थ्रू कि भाई रामलाल जी ने स्ट्रिक्ट शब्दों में कहा है कि मज्जू को टिकट देंगे तो मैं निर्दलीय चुनाव लड़ूंगा। यानी इन्होंने पूरा ये कहा है कि अगर बाद में मेरे ऊपर कुछ बात आती है तो इन्होंने ये भूराराम सिरवी और हमारे जिला अध्यक्ष भंवर जी से हाईकमान को लेटर लिख के इन्होंने सारी तैयारी कर रखी है।
पिछली बार कांग्रेस की लहर थी, रामलाल जी जैसे कद्दावर नेता ने आपको समर्थन दिया था, हाँ। फिर भी आप चुनाव कैसे हार गए?
नहीं, गई बार कांग्रेस की लहर कहाँ थी? आप कांग्रेस की लहर होती तो जालोर, पाली, सिरोही तीनों जी, rajasthan की भी बात नहीं कर रही मैं, जालोर, सिरोही, पाली आप देख लो, तीनों जिलों में खाली एक ही हमारा नेता जीत के आया था, सुखराम विश्नोई।
rajasthan में कह रहा हूं मैं।
तो यहाँ अपने यहाँ कांग्रेस की लहर नहीं थी, यहाँ सब सब कैंडिडेट हारे थे, खाली मैं अकेली थोड़ी हारी हूँ। ये कह रहे हैं कि आप पैंतीस हजार, इस बार हम रामलाल जी के साथ है और हमारा पूरा जन समर्थन हमें, बाकी नहीं, हमारा अभी पूरा फोकस जालोर विधानसभा पे।
इस बार कौन जीत रहा है? बाकी जिले में कांग्रेस की क्या स्थिति है? रामलाल जी क्या कहते हैं, आप कद्दावर राजनेता हैं, इस बार बाकी जिले में कौन जीत रहा है?
मैं बाकी अभी तो इसलिए मैं कुछ नहीं कह पाता हूँ कि मैं कोई किसी जगह गया नहीं हूँ, मैं मेरे फील्ड में रहा हूँ और देखो क्या रिजल्ट आता है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि रिजल्ट पार्टी के पक्ष में नहीं आएगा, बहुत बुरा आएगा।
जी। जी। तो रामलाल जी कह रहे हैं कांग्रेस के पक्ष में रिजल्ट नहीं आएगा। प्रधानमंत्री मोदी कहते हैं लोक, वोकल फॉर लोकल, यानी कि स्थानीय का मुद्दा उठाओ, और स्थानीय का मुद्दा कांग्रेस के नेता उठा रहे हैं। क्या परिणाम रहेगा जालोर की विधानसभा में, तीन तारीख को देखेंगे और आपसे जुड़े रहेंगे। thinq 360 के लिए जालोर से प्रदीप बिदावत।